जेसरी कृषिना रादे रादे ओम ग्यान सांगर में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आज हम आप सभी के लिए लेकर आये हैं एक बहुत फास जानकारी सिवलिंग पर सर यानि मस्तक माथा क्यों लगाना चाहिए लगाना चाही या नहीं क्यों लगाया जाता है इसी के बारे में आज आपको बताएंगे आपने कई वार देखा होगा कि लोग महादेव की पिंडी यानि महादेव के सीवलिंग को सिर लगाते हैं क्यों लगाते हैं मस्तक लगाते हैं क्यों लगाते हैं क्या कारण है मैं हुरीना सर्मा आज आप सभी के लिए लिए कराई हूं सीव लिंक पर माथा क्यों टेकते हैं इसके बारे में बताऊंगी अगर आप लोग नए हैं तो प्लीज हमारे चाइनल ओम ग्यान सागर को सब्सक्राइब जरूर करें वीडियो को ला मंदिर जाते हो सीवलिंग पर माथा टेकते हैं टेकते हैं तो बहुत अच्छी बात है अगर नहीं तो अब से आप सीवलिंग पर माथा लगाना सुरू कर दिये परंतु देव के देव महादेव भूले नात आपके लिए सिरफ आपकी भक्ति के कारण आपको वो भी देते हैं जो आपके भाग्या में हो इना जो लिखा ही ना हो मादेव आपकी खुशी के लिए आपके माथे पर लिखी रेखाओं का भागय बदल देते हैं जो इस बाद से प्रेसान रहते हैं कि हमारे भागय में तो कुछ लिखाए नहीं है हमारे मस्तक में तो बूरा होना ही लिखा है मस्तक में रेखाए नहीं है सुखी अगर आपके मन में भी यही सवाल चलते हैं कि किसे ने ये बता दिया कि तुम्हारे माथ्य में तो रेखाए नहीं लिखिये, तुम्हारे भागय में तो कुछ नहीं है, तुम्हारा वहिश्य तो अंदकार में है, तुम्हारे जिंदगी में तो कभी खुशियां आएगी नही आपको निरास होने की बिलकुल जरूरत नहीं है आप भगवान सिव की अरादना करते रहे पूरे मनो भाव और भक्ती सर्दा से आपको निरास होने की बिलकुल भी जरूरत नहीं है सिवलिंग पर जल चड़ाते रहे और पूजन करने के बाद सिवलिंग यानि सिवलिंग यानि सिवलिंग पर अपना माथा जरूर सप्रस कराए अपने सर को जरूर लगाए भगवान सिवलिंग से पूरे दन मन से शिवजी की अरादना कीजिए बोले ना बेहद आपकी जिन्दगी को खुशियों से भर देंगे एक बार विश्वास तो करके देखे बागत अपना सिर बगवान महादेवी शिवलिंग से अपना सिर माथा लगाते हैं कि उनका भाक्या बदल जाए मस्तक पर भीखी खराब रेखा दुख जो लिखा है वह सुख में बदल जाए और उनको खुशिया मिले इसलिए बागत महादेवी के सिरुजिंग पर मस्तक लगाते हैं सिरुलिंग से अपने माथे को सप्रस कराते हैं माथे को सप्रस कराने से जो भी दुख तकलीफ कस्ट लिखा ह होता है वो मिट जाता है और मेरे महादेव उसको सुख में बदल देते हैं आप एक बार सरदा विश्वास से करके देखिए आपको जरूर फिल मिलेगा और महादेव आपको बहुत सारी खुश्यं भी देंगे सरदा रूसवास से आप एक बार बोले-नाथ के सीविलिंग पर अपना माथ्था जरूर टेके और विश्वास करके देखिए कि आपको भोले ना बहुत सारी खुशियां आपको देंगे कॉमेंट बुक्स में हर हरमादेव जरूर लिखे बोलिए प्यार से हर हरमादेव पारुती मैया की जै यह थी जानकारी बगवान सीविलिंग पर माथ्था टेकने का क्या महिमा है असा करते हैं कि आपको यह जानकारी जरूर पसंद आएगी और हाँ हमारे चैनल ओम ग्यान साकर को सब्सक्राइब जरूर करें वीडियो को लाइक और सभी प्रवार दोस्तों के साथ जादा से जादा शेयर करें तो मिलते हैं ऐसी एक और निजानकारी के साथ जब तक आप सभी लोग स्वस्त रहे मस्त रहे खुस रहे तरकी करें बगवान बोले नात मता पारुती का आश्रिवाद आप से भी को हमेशा मिलता रहे और आपके घर में हमेशा खुस्या रहे तो हमेशा ऐसा ही स्वस्त रहे मस्त रहे मुश्कुराते रहे जैसीरी किछना रादे रादे धन्यवाद